अगर आप Exness में forex trading करते हैं तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि यहाँ पे जो यूएसडी लिखा हुआ है इसको आप आईएनआर में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, इंडियन रुपीस में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इससे ये होगा कि आपको जो इंडियन रुपीस में यहाँ पे कैलकुलेशन करने में ईजी होगा, क्योंकि हम इंडियंस यहाँ पे इंडियन रुपीस में यहाँ पे कैलकुलेशन करना ईजी यहाँ पे करते हैं और इसी तरीके से इंडियन रुपीस में हम कैलकुलेट करेंगे तो ज़्यादा हमको समझ में आएगा और हमारे लिए ईजी होगा। बट यहाँ पे यूएसडी में क्या होगा कि बार बार कैलकुलेशंस करना पड़ता है कि लॉट साइज इतना लॉट है तो कितना रुपए जाएगा, क्या होगा। तो इसको सिंपल सा यहाँ पे इंडियन रुपीस में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, जिससे डायरेक्टली पता चल जाएगा कि इतने रुपीस का लॉस होगा और इतना यहाँ पे होगा। और जब भी आप पैसे वगैरह ऐड वगैरह भी करेंगे तो कोई भी यहाँ पे आपको कम ज़्यादा नहीं होगा। कई सारे लोग क्वेश्चंस भी पूछते हैं कि जब यूएसडी में यहाँ पे ऐड करते हैं तो यहाँ पे कम हो जाता है, कम ऐड होता है, तो ये भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा वो आप ध्यान से देखिएगा। तो अभी ये डेमो अकाउंट है, डेमो अकाउंट हो चाहे रियल अकाउंट हो, यहाँ पे दोनों ही सेम तरीके से काम करता है। तो अभी मैं आपको डेमो में दिखाता हूँ, उसी तरीके से अब जब रियल में डिपॉजिट करेंगे तो आप वो चीज़ कर लीजिएगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पे क्लिक करिएगा। तो यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज अकाउंट का। मैनेज अकाउंट पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे Exness पर्सनल एरिया करके यहाँ पे खुल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन मिल रहा है, रियल और डेमो। तो अभी यहाँ पे मैं रियल में कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं डेमो अकाउंट में कर रहा हूँ। तो यहाँ पर डेमो अकाउंट को सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा ओपन न्यू अकाउंट। तो यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा है ओपन न्यू अकाउंट, तो इस पे आपको क्लिक करना है। अब इस पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद का प्रोसेस आप देखिए, ओपन न्यू अकाउंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ गया स्टैंडर्ड प्रो रो स्प्रेड। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको स्टैंडर्ड चूज करना है, क्योंकि इसमें जो मिनिमम इनिशियल डिपॉजिट है वो वन डॉलर है। तो इस पे सबसे पहले आपको यहाँ पे स्टैंडर्ड पे ऑटोमेटिकली सेलेक्ट रहेगा। अगर इधर कहीं पे सेलेक्ट है तो आप सिंपल इस पे चले आइए। और अगर आपका पहले से कोई यहाँ पे आपने सेलेक्ट किया हुआ है उसको चेंज करना चाहते हैं तो दोबारा आप ओपन न्यू अकाउंट पे आ जाइए और दोबारा आप नया यहाँ पे बना सकते हैं अकाउंट। तो सिंपल इस पे स्टैंडर्ड पे सेलेक्ट करके कंटिन्यू करना है। आप जैसे यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिकली रियल पे सेलेक्ट रहेगा आपका। अगर आप रियल अकाउंट में डिपॉजिट करना चाहते हैं तो रियल पे रहने देना है। फिलहाल मैं डेमो अकाउंट में कर रहा हूँ तो डेमो को यहाँ पे मैं सेलेक्ट करूँगा। तो एक बार डेमो पे यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे लेवरेज यहाँ पे 2000 सेट है, one is to two two thousand, तो इसको मैं one is to one hundred यहाँ पे मैं करूँगा। सो बहुत ज़्यादा लेवरेज पे ट्रेड नहीं करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा लेवरेज रखने पे भी आपको थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा, क्योंकि वो सही नहीं रहेगा कि उधार के बेस पे आप इतने ज़्यादा ट्रेडिंग करें।
वन इस टू हंड्रेड ठीक है, ईजिली यहाँ पे बाय हो जाएगा हंड्रेड डॉलर में। तो यहाँ पे इसको आप वन इस टू हंड्रेड कर सकते हैं या फिर one is to two hundred कर सकते हैं मैक्सिमम। तो फिलहाल मैं वन इस टू हंड्रेड ही रहने देता हूँ अभी। उसके बाद यहाँ पे स्टार्टिंग बैलेंस लिखा हुआ फाइव हंड्रेड। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ करेंसी, तो इसको करेंसी पे आप यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है INR, Indian rupees, ठीक है। तो इंडियन रुपीस आप अगर करेंसी को सेट कर देंगे तो अब जो भी वहाँ पे आपको यूएसडी दिख रहा था वो आईएनआर में कन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे स्टैंडर्ड लिखा हुआ है, यहाँ पे कोई नाम अगर देना चाहें तो दे सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ डेमो अकाउंट, ठीक है, ये मैंने नाम दे दिया। उसके बाद यहाँ पे आपको एक पासवर्ड बना लेना है कोई भी। चलिए मैं यहाँ पे एक पासवर्ड बना लेता हूँ। यहाँ पे आपको पासवर्ड क्रिएट कर लेना है कुछ इस तरीके का, जिसमें आपको सारा यहाँ पे ग्रीन टिक होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे क्रिएट अकाउंट पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे आपका आ जाएगा डेमो अकाउंट। उसके बाद यहाँ पे देखिए अब यूएसडी में ऑटोमेटिकली यहाँ पे आप आएंगे। अभी मैं आपको यहाँ पे बैक करके दिखाता हूँ, तो थोड़ा सा यहाँ पे यो एक बार मैं यहाँ पर रिफ्रेश कर लेता हूँ सो that अच्छे से जो यहाँ पे अपडेट हो जाए। तो यहाँ पे मैं आ जाता हूँ नीचे और आप यहाँ पे चेक करेंगे तो ये देखिए आईएनआर का यहाँ पे आइकन बन चुका है। अब ये डेमो अकाउंट है, डेमो अकाउंट में आईएनआर हो चुका है और ये है यूएसडी अकाउंट, ठीक है। तो यहाँ पे मान लीजिए मुझे, मुझे यहाँ पे दस हज़ार से ट्रेड करना है, तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे टेन थाउजेंड यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। ये एक डेमो अकाउंट है। उसी तरीके से रियल अकाउंट में भी आप करिएगा तो इसी तरीके से करिएगा। तो ये देखिए यहाँ पे टेन थाउजेंड INR add हो चुका है। और आप जब भी ऐड करेंगे रियल अकाउंट में तो आपको जितना ऐड करेंगे उतना ही आएगा, जितना विड्रॉ करेंगे उतना ही आएगा, क्योंकि इसमें कोई भी फीस नहीं है, ठीक है। तो अभी मैं क्या करूँगा, सिंपल यहाँ पे एक्सनेस वेब टर्मिनल पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे भी इस पेज को भी एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए आईएनआर में कन्वर्ट हो जाएगा, वो भी डेमो अकाउंट में। तो डेमो हो रियल हो, पहले आप यहाँ पे कर लीजिए अच्छे से, तो आपको सारी चीज़ें समझ में आएगा। तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे देखिए अभी नहीं आया है क्योंकि ऑलरेडी सेलेक्ट यहाँ पे दूसरा था। मैं इसको यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा तो देखिए ये अभी यहाँ पे कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे डेमो आ रहा है, यहाँ पर डेमो अकाउंट और ये टेन थाउजेंड INR में। तो इस तरीके से यहाँ पे आ गया। अब हमको जब भी यहाँ पे बाय सेल करना होगा तो कैलकुलेशंस में इजी होगा। फिलहाल आपको समझ में आ गया होगा कि यूएसडी से आईएनआर कैसे करते हैं। इसको चेंज करना है तो मेरा यूएसडी का भी अकाउंट है, तो सिंपल इस पर मैं क्लिक करूँगा तो यूएसडी में वाला भी यहाँ पे आ गया। आईएनआर पे भी करना है तो आईएनआर पे आ गया। तो इस तरीके से जो है आप इसको यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।